कि सरकार आपके द्वार जो हम कार्यक्रम चलाए उस पर कितना आ, कितना रिएक्शन है कि भारतीय जनता पार्टी कितनी घबराई हुई है कि उसी दिन से कह रही है सरकार को उखाड़ फेंक देंगे। क्या कह रही है कि जो सरकार जनता का काम करेगी उसको हम उखाड़ फेंकेंगे। डरा के धमका के आप जो जनमत मिला है, जो बहुमत हमें मिली है, उसको आपको लूटने नहीं देंगे और जनता के लिए किसी भी हद तक जाएंगे।
खबर बताइएगा अंदर क्या हुआ या फिर ऐसे ही आप सरकार आपके द्वार सुखाड़ यही सब बस बोलिएगा।
नहीं नहीं अंदर नहीं नहीं देखिए देखिए बात जो है सो ही बता रहा हूँ। ये सही है कि अब आपको क्या बताऊं, कह तो रहा हूं कि जो सरकार को अपदस्थ अस्थिर करने का प्रयास चल रहा है उसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए रणनीति बनी।
कैसे कैसे जब
आप देखते जाइए ना, अभी कल कल के लिए तो कुछ न्यूज रहना चाहिए, फिर आप बात करेंगे हमसे।
मुख्यमंत्री आवास में यूपीए विधायक दल की बैठक समाप्त हो गई है। इस वक्त मेरे साथ congress के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर जी हैं। ठाकुर जी, कुछ बताइएगा कि सुखाड़ पे ही चर्चा हो रही थी आज भी?
नहीं नहीं, बताना क्या है, सब लोग जानते हैं कि किस तरह से सरकार को अस्थिर और अपदस्थ करने की कोशिश की जा रही है। उस हर कोशिश का हम मुंहतोड़ जवाब देंगे और ऐसी तमाम शक्तियों को ये बताना चाहेंगे कि आप इस तरह से डरा के धमका के आप जो जनमत मिला है, जो बहुमत हमें मिली है, उसको आपको लूटने नहीं देंगे और जनता के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। जो जनता का प्रेम है, जिस जनता ने हमें अपने सर माथे पे बिठाया है, सत्ता सौंपा है, उसके सत्ता को कैसे लूटने देंगे?
तो क्या सिर्फ यही बातचीत करने के लिए आप लोग बैठे, क्योंकि कल से बैठक का दौर शुरू है।
नहीं नहीं, हम लोग ये भी बातचीत कर रहे हैं कि सरकार आपके द्वार जो हम कार्यक्रम चलाए उस पर कितना आ, कितना रिएक्शन है कि भारतीय जनता पार्टी कितनी घबराई हुई है कि उसी दिन से कह रही है सरकार को उखाड़ फेंक देंगे। क्या कह रही है कि जो सरकार जनता का काम करेगी उसको हम उखाड़ फेंकेंगे। यही कहने का मतलब है सीधा।
मतलब मुख्यमंत्री पे जो संकट आया है उस पे चिंतन मनन के अलावे जो है आप लोग काम काज का समीक्षा कर रहे हैं, आप लोग कोई आप लोगों को चिंता नहीं है।
नहीं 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 नहीं, अरे मुख्यमंत्री के संकट समझिए, राज्य पे संकट, कामकाज मुख्यमंत्री के ही तो दिशा निर्देश पे होता है और उन्हीं को कोई डिस्टर्ब करेगा उस पर भी चर्चा होगी, लेकिन जनता के जो हित में फैसले लिए जा रहे हैं उसको कोई रोकने का प्रयास करेगा उसको हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे।
अंदर से ही जैसे आप थे बैठक में, आपके पार्टी के विधायक, jmm के विधायक, कई सारे जो लोग थे, उनमें से जो कुछ एक जिनसे हम लोगों को खबरें मिलती है उसमें से बताया गया कि कुछ लोग जो है अपनी सीट की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं कि अगर प्लान बी पे हेमंत सोरेन अगर किसी का नाम सामने रखते हैं तो उनके लिए जो है अपनी सीट भी छोड़ने के लिए कुछ लोग तैयार हैं। क्या ऐसी कोई बातचीत हुई कि मतलब ऐसे ही?
नहीं, तब उनसे अगर कोई ऐसी विधायक ऐसी बात कर रहे हैं तो उनसे कोई व्यक्तिगत बात होगी उनकी ज़्यादा। मैं तो प्रदेश अध्यक्ष हूँ, मुझसे शायद CM साहब ने ये उचित नहीं समझा होगा बात करना। अरे कोई पूछताछ के लिए बुला रहा है, इतनी तो समझ होनी ही चाहिए कि ED बुला रहा है तो क्या ईडी क्या कर लेगा।
ईडी पूछताछ करेगा, साक्ष्य ढूंढेगा, तो उसमें सरकार जाने की और मुख्यमंत्री के आने की ये सब तो कोई अब पता नहीं, ये चूंकि आप लोग मीडिया से लोग हैं तो तरह तरह का चीज निकालेंगे, अब किस कहीं से निकला होगा तो मैं नहीं कह सकता।
नहीं देखिए ठाकुर जी, आप लोग भले ही मीडिया की खबरों पे आप सवाल करते रहते हैं, लेकिन मीडिया की खबरों का ही परिणाम है कि आप लोग को बैठक करनी पड़ती है, आप लोग चले जाते हैं रायपुर तक।
लेकिन जब भी कोई चर्चा होगी तो हम लोग अब देखिए, अब देखिए, अगर अगर तीस प्रतिशत देखिए, हम लोग तो मीडिया के सम्मान करते हैं और कोई करे चाहे नहीं करे, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ इसको मानते हैं। तो इ, तो इस नाते जो है हम लोग आपके कहने से, चलिए मान लीजिए कि आपके कहने से रायपुर चले गए थे।
हम लोग के कहने से नहीं गए हम, नहीं नहीं उस वक्त भी आप ये बोल रहे थे कि कुछ है नहीं, लेकिन बाद में तो आप एक्सेप्ट किए ना कि हाँ भाई आया लिफाफा।
नहीं, आप कह रहे हैं मीडिया की खबरों से, वही बोल तो रहा हूं, बोल तो रहा हूं कि बोल तो रहा हूं कि जब मीडिया सांसद के ट्विटर से न्यूज चलाती हो, खबर फैलाती हो, रूमर फैलाती हो, उस उसमें थोड़ा तो हमको भी ध्यान रखना पड़ेगा।
अच्छा, कुछ खबर बताइएगा अंदर क्या हुआ, या फिर ऐसे ही आप सरकार आपके द्वार सुखाड़ यही सब बस बोलिएगा?
नहीं नहीं अंदर नहीं नहीं देखिए देखिए बात जो है सो ही बता रहा हूं। ये सही है कि अब आपको क्या बताऊं, कह तो रहा हूं कि जो सरकार को अपदस्थ अस्थिर करने का प्रयास चल रहा है उसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए रणनीति बनी।
कैसे कैसे जब
आप देखते जाइए ना, अभी कल कल के लिए तो कुछ न्यूज रहना चाहिए, फिर आप बात करेंगे हमसे।
एक आखिरी सवाल ये है कि कल फिर से शायद बैठक होने वाली है यहाँ पे,
लगातार होती रहेगी अभी।
क्या तस्वीर बदलने वाली है झारखंड की राजनीति की?
नहीं, तस्वीर कैसे बदलेगी? जो सवा तीन करोड़ जनता ने तस्वीर बना के दिया है वो तस्वीर रहेगी। वो आपका मैं व्हाट्सएप या फेसबुक देख रहा था, उसमें आपने कहा है कि तस्वीर बदलेगी, तो मैं सोच रहा था कि मुझे तो कहीं नहीं हटाया जा रहा है <laughs> क्योंकि हमारे साथी लोग भी बहुत हैं जो आपसे संपर्क में रहते हैं, तो इसलिए कोई दिक्कत की बात नहीं।
शुक्रिया बातचीत करने के लिए। आप राजेश ठाकुर जी को सुन रहे थे जो यह बोल रहे हैं कि ये जो संकट मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पे आया है उससे निपटने के साथ साथ सरकार के कामकाज की समीक्षा भी इन बैठकों में चल रही है, लेकिन सच क्या है वो धीरे धीरे परत दर परत खुलेगा। तब तक इंतज़ार कीजिए, इंतज़ार हम लोग भी कर रहे हैं। शुक्रिया।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.